BJP ने नॉर्थ सेंट्रल से एडवोकेट ujjwal nikam को उम्मीदवार बनाया है। खास करके वो सीट Poonam Mahajan अब तक दो बार लगातार जीतती रही, लेकिन इस बार Poonam Mahajan का पत्ता कट गया और ujjwal nikam को BJP ने वहां से दावेदारी दी है। हमारे साथ एडवोकेट ujjwal nikam हैं, जिन्होंने काफ़ी सारे केसेस पर काम किया और दो प्रमुख केसेस ऐसे रहे, चाहे कसाब की बात करें या फिर याकूब मेमन की बात करें, दोनों को फांसी के फंदे तक पहुंचाया इनकी धारदार दलीलों की वजह से। सर, जो दलीलें वहां पर थी, क्या वो जनता के बीच में भी रहेंगी कि किस तरीके से मोदी जी ने काम किया, कैसे सर देश आगे बढ़ रहा है और क्या-क्या प्रमुख चीजें रही?
देखिए, बिल्कुल वही दलीलें रहेंगी और इसीलिए ही मैं भाजपा में आया हूं। जो मोदी जी सरकार ने जो अच्छी कामगिरी देश के लिए की है, मैं उससे बहुत प्रभावित हुआ था और इसलिए मैंने सोचा कि देश की सुरक्षितता और देश के आम आदमी, इसकी आर्थिक सुबत्ता किस तरह से लाई जाए, इसके बारे में मोदी सरकार ने जो प्लान्स बनाए थे, इसलिए मैंने सोचा कि आज तक तो हमने की वकालत, ये बहुत होगी काला कोट पहन के, अभी थोड़ा सा फ्रीली जो अच्छा है वो बात बताने में, जनता तक लाने के लिए क्यों ना हम जाए आगे। इसलिए मैंने कहा कि अगर मोदी जी कहते कि मैं प्रधान सेवक हूं, तो कानून का मैं सेवक हूं, मैं भी कानून का सेवक हूं, और कानून का सेवक प्रधान सेवक को किस तरह से मदद कर सकता है, ये आप आगे चल के देखिए।
अ, सर, लेकिन अब तक इतिहास ये रहा है कि जब राजनीति में कोई भी अच्छा व्यक्ति जब इंटर करता है, धीरे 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 उसके ऊपर छींटाकशी शुरू हो जाती है, धीरे धीरे अपोजिशन की तरफ से एक एक तर्क आने लगते हैं, कई केसेस को लेकर के आपको लेकर ट्वीट आ रहे हैं कि उस केसेस में क्या हुआ, उसमें ये नहीं करा पाए, इस केसेस में क्या हुआ, उसमें नहीं करा पाए, इस तरीके के, चूंकि अब अपोजिशन तो आपको घेरने की कोशिश करेगा।
ये मुझे बात मालूम है, राजनीति में जाड़ी चमड़ी बनाना पड़ता है। कई लोगों ने मुझे सलाह ये दी है, मैं कोशिश करूंगा कि जाड़ी चमड़ी बन जाए, लेकिन मैं वैसे तो सेंसिटिव है ही हूं, पर मैं इससे डरने वाला नहीं है, क्योंकि अगर मेरा कॉन्शियस क्लियर है और मोदी सरकार ने जो अच्छी कामगिरी की इस पर मैं विश्वास रखता हूं, तो मुझे लगता है कि इन बातों से मुझे डरने की कोई जरूरत ही नहीं है, क्योंकि मैंने जिंदगी में कभी बुरा काम ही नहीं किया।
अ, आपकी अब तक छवि एक मा-, ऐसे सोफिस्टिकेटेड वकील की रही है जिन्होंने देशभक्ति के लिए काम किया, तमाम ऐसे देशद्रोहियों के खिलाफ आपने एक्शन लिया। अब जब जनता के बीच में उतर रहे हैं तो लगातार अपोजिशन ये कह रहा है कि प्रधानमंत्री झूठ बोल रहे हैं, प्रधानमंत्री जिन्होंने काम नहीं किया, वो लोगों को वादे दिए, उनकी गारंटी झूठी है। आप इतने सालों से उस पेशे में रहे हैं, अब नए पेशे में जा रहे हैं, इन वादों को और दावों को कैसे देख रहे हैं?
देखिए, राजनीति में अगर मैं गया हूं तो राजनीति नेता किस प्रकार की भाषा का इस्तेमाल करता, इसका भी मैं स्टडी करूँगा और देखूँगा कि अच्छा राजनीति में मैं कैसे यशस्वी होता हूँ।
क्या प्रमुख ऐसे मुद्दे रहेंगे जिनको लेकर जनता के बीच में आप जा रहे हैं? क्योंकि आपके लिए राजनीति भले नहीं है, लेकिन सामाजिक जीवन बहुत बड़ा रहा है, बहुत संघर्षपूर्ण रहा है। लगातार जलगांव से यहाँ आकर स्टैब्लिश करना, इतने बड़े केसेस हैंडल करना, इतने दबाव झेलना और उसके बाद भी उन केसेस में अपनी तरफ से सारी चीज़ों को कोर्ट को कन्विंस करना।
देखिए, <clears throat> पॉलिटिकल मैनिफेस्टो तो पार्टी का, मैं मेरा पर्सनल मैनिफेस्टो बनाऊँगा और मेरा पर्सनल मैनिफेस्टो ये रहेगा कि मोदी सरकार ने जो गारंटी दी है कि उसको पूरा उस पर अमल किया जाए। क्योंकि हम जब, मैं जब प्रधानमंत्री को मानता हूं, मोदी सरकार को मानता हूं, तो मेरी कोशिश यही रहेगी कि मोदी सरकार के बारे में सभी लोग किस तरह से अच्छे सुनेंगे, किस तरह से लोगों को के पास उनकी छवि अच्छी उतर जाएगी, ये मेरी कोशिश रहेगी।
राजनीति में कास्ट इक्वेशन भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, पता है आपको? ये पूरा समीकरण ही वही होता है।
देखिए, राजनीति में ये कहा जाता है कि बहुत बुरी है राजनीति, राजनीति में लोगों ने आना नहीं चाहिए, अच्छे लोगों ने आना नहीं चाहिए। मैं पर, मैं इस पर विश्वास नहीं रखता हूं, मैं विश्वास इस बात पर रखता हूं। देखिए, टीका तो होगी, क्रिटिसिज्म तो होगी। जब हम कानून की लड़ाई करते हैं तो अपोजिशन जो डिफेंस के वकील रहते हैं वो तो क्रिटिसाइज करते ही, लेकिन उस प्रकार क्रिटिसिज्म का एक टेनर अलग रहता है, यहाँ इसका टेनर अलग रहेगा, ये भी इसके बारे में मुझे जानकारी है। लेकिन जब अगर मेरा कॉन्शियस क्लियर है और जब मोदी सरकार ने जो अच्छी कामें की उसके याद मुझे रखना है, तो मुझे लगता है कि ऐसे क्रिटिसिज्म को मैं कुछ कॉग्निजेंस ही नहीं लूंगा, क्योंकि मुझे आगे चल के जाना है, आम आदमी का सुरक्षा, देश की सुरक्षा और सर्वधर्म भाव रखना है। और ये सर्वधर्म भाव अगर मुझे रखना है तो मैं जरूर कुछ ऐसे सख्त कदम उठाऊँगा जिसका देश का नाम उज्जवल हो।
आपका मुकाबला वर्षा गायकवाड़ से। वर्षा गायकवाड़ एक मजी हुई पॉलिटिशियन है, मुंबई अध्यक्ष हैं, मंत्री रह चुकी हैं और तमाम सर, कई बार विधायक रह चुकी हैं। तो निश्चित तौर पर वो राजनीतिक दांव पेच आपको फंसाने की लगातार कोशिश करेंगी।
देखिए, ऐसा माना जाता है कि राजनीति में सिर्फ झूठ का आधार लिया जाता है, मैं नहीं मानता। राजनीति में ऐसा कहा जाता है कई बातों को ज्यादा चढ़ा बढ़ा के रखा जाता है।
मैं नहीं मानता हूं। और इसलिए आम आदमी के नजरियों से राजनीति किस प्रकार की होगी, अच्छी होगी, कैसे अच्छी होगी, इसके बारे में मैं लोगों के मन में एक प्रोजेक्ट दिखाऊंगा और वो प्रोजेक्ट मोदी सरकार ने जो गारंटी दी उस गारंटी के मुताबिक होगा।
वकीलों का राजनीति में एक प्रमुख स्थान रहा है, चाहे अपोजिशन में चाहे सत्ता पक्ष में। सुषमा स्वराज रही, उनकी बेटी अभी है, अरुण जेटली रहे और रविशंकर प्रसाद रहे। उस तरफ अगर देखें तो अभिषेक मनु सिंघवी रहे, तमाम सारे दूसरे बड़े लीडर्स रहे। वकीलों को राजनीति के ज़्यादा गुण पता होते हैं और मैच्योरिटी ज़्यादा होती है।
हाँ, ऐसा आमतौर पर समझते हैं, वकील पे ज़्यादा मैच्योरिटी होती है। आमतौर पर ऐसे समझ जा, समझा जाता है कि वकील इन एडवांस एंटिसिपेट कर लेते क्या चल रहा है क्या नहीं। वैसे तो मैं क्रिमिनल ट्रायल में काम करता हूँ, तो फौजदारी का नॉलेज होने के कारण मैं भी किसी आदमी का, शख्स का बॉडी लैंग्वेज पकड़ता हूँ। आप मुझे हर तरह की, आप भी कोशिश कर रहे हैं किस, किस प्रकार ujjwal nikam हमारे सवालों में फंस जाएंगे और ब्रेकिंग न्यूज बनाएंगे। मैंने तो आपको कोई ऐसी ब्रेकिंग न्यूज नहीं दी है। तो मुझे लगता है कि इस प्रकार का माहौल बनाना राजनीति में, क्योंकि आम आदमी को भी लगना चाहिए कि राजनीतिक नेता, राजनीतिक वर्कर ये हमारे दुख हरण करना है। हमेशा राजनीति से कोई पॉलिटिकल पावर ही हासिल करना ये उद्देश्य नहीं होना चाहिए।
जीत की गारंटी कितना है?
नहीं, देखिए, अभी ये तो कहना मुश्किल है क्योंकि अभी एक ही दिन हुआ, कल से घूम रहा, लोगों का बड़ा रिस्पॉन्स आ रहा है, लोग प्यार से मुझे नजर से देख रहे हैं। आप इसलिए तो टीवी के माध्यम से आप भी आए कि मैं क्या कहना चाहता हूं। तो विश्वास तो रखता हूं कि लोगों का विश्वास मैं प्राप्त कर लूंगा।
लोगों का भरोसा क्या प्रधानमंत्री, गृह मंत्री या महाराष्ट्र में देवेंद्र फडणवीस हो या एकनाथ शिंदे हो, अजित पवार हो, उन पर कायम है क्या? आप लोगों के बीच में घूम रहे हैं, किस तरीके का रिस्पॉन्स?
देखिए, लोगों का विश्वास मोदी सरकार पे है, आज भी है। इसलिए ही मैं एक बात, अहम बात बताना चाहता हूं कि रशिया यूक्रेन से भी हमने दोस्ती रखी, रशिया यूक्रेन का भी हमने सीज फायर कर दिया। क्या किया मोदी जी ने? सिर्फ हमारे भारत देश के लड़कियों, लड़कियों को जो पढ़ाई करते, सिर्फ उनको लाने के लिए सीज फायर नहीं किया, चाहे वो पाकिस्तान के हो, बांग्लादेश के हो, वो सभी बच्चों को उनके उनके रिस्पेक्टिव कंट्री में भेजा गया। सो ये मोदी सरकार ने ये नहीं देखा कि सिर्फ भारत के ही लड़के को आना, पाकिस्तान को नहीं आना। एक सर्वधर्म भाव उन्होंने किया। 370 हटाया गया। लोग कहते थे कि अभी तो राइट होगा, हुआ कुछ नहीं हुआ। हर हमारे देश को नागरिक को चाहिए शांतता, सुरक्षितता, उनका बिजनेस अच्छे चले। हर आम आदमी को चाहिए उनका आगे फ्यूचर लाइफ की गारंटी, और मिल रही हो। और इसलिए मुझे लगा कि लोगों को ये बहुत बात भली भांति, अ, समझती है लोग, इसीलिए मोदी सरकार को चुन के दे रहे।
जब आपको आपका सीट अनाउंस किया गया तो आपको प्री इंटीमेशन कर दिया गया था कि आप मुंबई आ जाइए?
मुझे दस दिन तो पहले मुझे बताया गया था कि आप आइए। मेरा तो कोई सोच भी नहीं थी कि राजनीति में आने की। मैं मैं मैंने कहा कि हाँ मैं सोचूंगा। फिर उन्होंने कहा बाद में मन बना लो आप, आप जैसे लोग आना चाहिए राजनीति में। फिर मैंने सोचा कि बहुत हमेशा ये मुलजिम है, इसको फांसी चढ़ाओ, इसको गुन आजीवन कारावास चढ़ाओ, आपको ब्रेकिंग न्यूज मिल जाती थी, पर उतना ही होता था। तो उससे क्या है, देश के लिए मैं कुछ काम कर पाता है क्या? क्योंकि हमारे संसद में कानून बनते हैं, तो कानून बनाने के लिए हमने भी जाना जरूरी है, ऐसे मैं समझा, और मोदी सरकार ने हमें न्योता दिया, हम चले गए।
प्रधानमंत्री को क्या कहेंगे, कितना भरोसा?
ये हमारे प्रधानमंत्री है भाई, हम क्या कहेंगे, बहुत इंटेलिजेंट आदमी है, सबको जानते हैं, सबको खूबियां पहचानते हैं और पूरा आत्मविश्वास उनमें है। अब की बार 400 पार।
बिल्कुल, पहली बार ujjwal nikam ने ये नारा BJP का एक्सेप्ट कर लिया है कि अब की बार 400 पार। प्रधानमंत्री लगातार ये कह रहे थे कि जो राजनीति में ऐसे लोग आने चाहिए जिनको सब चीज़ का नॉलेज हो, और शायद यही वजह है कि ujjwal nikam जैसे एक मशहूर वकील को मुंबई के एक महत्वपूर्ण सीट से जिम्मेदारी दी है। वीडियो जर्नलिस्ट घनश्याम के साथ अभिषेक पांडे, Bharat Express, मुंबई।